आप लोग देख रहे होंगे कि नया संसद भवन बनकर तैयार हो गया है। इसका उद्घाटन हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब करेंगे। और उद्घाटन को लेकर आप देख रहे हैं कि सत्ता पक्ष और विपक्ष में काफी तकरार भी चल रहा है, विरोध भी कर रहा है विपक्ष कि इसका उद्घाटन अगर करवाना था तो राष्ट्रपति साहब के द्वारा करवाते। और दोनों के अपने अपने पक्ष हैं, अपने अपने तर्क भी हैं। लेकिन हम लोगों को यहाँ नए संसद भवन के बारे में याद रखना है, संसद के बारे में याद रखना है, और जो एक प्रोजेक्ट है सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना, उसी का हिस्सा है नया संसद भवन। तो इस परियोजना के बारे में भी आपको याद रखना है। एक शब्द काफी चर्चा में बना हुआ है यहाँ, वो है सेन्गोल। ये है क्या, ये कहां से आया शब्द और अभी है कहां ये सेन्गोल, इस सब पर भी हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं संसद के बारे में। अगर हम लोग संसद की बात करें तो अनुच्छेद अगर 79, अनुच्छेद 79 को अगर आप लोग पढ़ें तो संसद के गठन की बात की गई है। और संसद के तीन भाग होते हैं, एक आप देखते हैं राष्ट्रपति होता है, दूसरा राज्यसभा और तीसरा लोकसभा होता है। और अगर हम लोग राष्ट्रपति की बात करें तो अनुच्छेद अगर 52 को आप लोग पढ़ें तो भारत के राष्ट्रपति की बात की गई है। अनुच्छेद 80 को अगर आप लोग पढ़ें तो राज्यसभा की संरचना की बात की गई है। अनुच्छेद अगर 81 को आप लोग पढ़ें तो लोकसभा की संरचना की बात की गई है। ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और आप देखेंगे कि इस योजना का एक मुख्य आकर्षण लोकसभा अध्यक्ष की सीट के समीप ऐतिहासिक स्वर्ण राजदंड सेन्गोल की स्थापना होगी, और जिसे सेन्गोल कहा जाता है। और सेन्गोल भारत की स्वतंत्रता और संप्रभुता के साथ साथ इसकी सांस्कृतिक विरासत और विविधता का भी प्रतीक है। और आप देखेंगे सेन्गोल शब्द की कहां से आया हुआ है, तमिल शब्द सेम्बई से लिया गया है। सेन्गोल शब्द तमिल शब्द सेम्बई से लिया गया है और इसका मतलब होता है नीति परायणता। और इसका निर्माण स्वर्ण या चांदी से किया जाता था और इसे कीमती पत्थरों से सजाया जाता था। सेन्गोल जो कि राज्य सत्ता का प्रतीक था, औपचारिक समारोहों के अवसर पर सम्राटों द्वारा ले जाया जाता था, जो कि उनकी राजसत्ता का प्रतिनिधित्व करता था। यह दक्षिण भारत में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले और सबसे प्रभावशाली राजवंशों में से एक चोल राजवंश से जुड़ा हुआ है। आप लोगों ने इतिहास में चोल राजवंश के बारे में पढ़ा होगा ना, उन्हीं की बात हो रही है। चोलों ने आप देखें 9वीं से 13वीं शताब्दी तक तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उड़ीसा, श्रीलंका के कुछ हिस्सों पर शासन किया। किसने? चोलों ने 9वीं से 13वीं शताब्दी तक। चोल राजवंश को इनके सैन्य कौशल, समुद्री व्यापार, प्रशासनिक दक्षता, सांस्कृतिक संरक्षण और मंदिर वास्तुकला के लिए भी आप लोग जानते हैं।
और आप देखेंगे चोलों में उत्तराधिकार और वैधता के निशान के रूप में एक राजा से दूसरे राजा को सेन्गोल राजदंड सौंपने की परंपरा थी। और समारोह आमतौर पर एक पुजारी या फिर एक गुरु द्वारा किया जाता था जो नए राजा को आशीर्वाद देता था, उसे सेन्गोल से सम्मानित करता था। फिर आप देखते हैं कि 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिल जाती है। भारत की आज़ादी के हिस्से के रूप में सेन्गोल। तो 1947 में ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता प्राप्ति से पहले तत्कालीन वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू से एक प्रश्न किया कि ब्रिटिश से भारतीय हाथों में सत्ता के हस्तांतरण के प्रतीक के रूप में किस समारोह का पालन किया जाना चाहिए। और तो प्रधानमंत्री नेहरू ने तब श्री श्री राजगोपालाचारी से परामर्श किया और जिन्हें आमतौर पर राजा जी के नाम से जाना जाता था। किसे? राजगोपालाचारी को, जो भारत के अंतिम Governor-General भी बने थे। और राजा जी ने सुझाव दिया कि सेन्गोल राजदंड सौंपने के चोल मॉडल को भारत की स्वतंत्रता के लिए एक उपयुक्त समारोह के रूप में अपनाया जा सकता है। और उन्होंने कहा कि यह भारत की प्राचीन सभ्यता और संस्कृति के साथ साथ विविधता में एकता को भी दर्शाएगा। और कहते हैं कि 14 अगस्त 1947 को थिरुवदुथुराई अधीनम 500 वर्ष पुराना शैव मठ द्वारा प्रधानमंत्री नेहरू को सेन्गोल राजदंड भेंट दिया गया था। क्या भेंट दिया गया था? और मद्रास अब चेन्नई के एक प्रसिद्ध जोहरी बोम्मी दी बंगारू चिट्टी द्वारा एक सुनहरा राजदंड तैयार किया गया था। इनका नाम भी याद रखिएगा। और नंदी के न्याय के दर्शक के रूप में अपनी अदम दृष्टि के साथ शीश पर हाथी से नक्काशी की गई थी इसकी, सेन्गोल की। ये आप लोग देखिएगा, ये सेन्गोल आपको दिखाई दे रहा है। और सेन्गोल अभी कहाँ है और इसे नए संसद भवन में क्यों लाया जा रहा है? तो 1947 में सेन्गोल राजदंड प्राप्त करने के बाद नेहरू ने इसे कुछ समय के लिए दिल्ली में अपने आवास पर रखा था और इसके बाद उन्होंने अपने पैतृक घर आनंद भवन संग्रहालय इलाहाबाद अब प्रयागराज को दान करने का निर्णय लिया था। और इलाहाबाद अगर प्रयागराज जाएंगे ना तो आनंद भवन आप लोगों को संग्रहालय देखने को मिलेगा वहां। संग्रहालय की स्थापना उनके पिता मोतीलाल नेहरू ने 1930 में भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास और विरासत को संरक्षित करने के लिए की थी। और आप देखिए सेन्गोल राजदंड 7 दशकों से अधिक समय तक आनंद भवन संग्रहालय में रहा है। और 1921-22 में जब सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना चल रही थी तब सरकार ने इस ऐतिहासिक घटना को पुनर्जीवित करने और नए संसद भवन में सेन्गोल राजदंड स्थापित करने का निर्णय लिया था। और इसे नए संसद भवन में स्पीकर की सीट के पास रखा जाएगा और इसके साथ ही एक पट्टिका होगी जो इसके इतिहास और अर्थ को बताएगी। नए संसद भवन में सेन्गोल की स्थापना सिर्फ एक सांकेतिक प्रतीक ही नहीं बल्कि एक सार्थक संदेश भी है और यह दर्शाता है कि भारत का लोकतंत्र अभी अपनी प्राचीन परंपराओं और मान्यताओं में निहित है और यह समावेशी है और इसकी विविधता और बहुलता का सम्मान करता है।
वहीं अगर हम लोग सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना की बात करें तो आप देखेंगे कि सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना एक ऐसी परियोजना है जिसका उद्देश्य रायसीना हिल नई दिल्ली के निकट स्थित भारत के केंद्रीय प्रशासनिक क्षेत्र सेंट्रल विस्टा का पुनरुद्धार करना है। और यह क्षेत्र मूल रूप से ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के दौरान सर एडविन लुटियंस तथा सर हर्बर्ट बेकर द्वारा डिजाइन किया गया और स्वतंत्रता के बाद भारत सरकार द्वारा बनाए रखा गया था। और केंद्रीय बजट 2022-23 में संसद के साथ साथ आप देखें भारत के सर्वोच्च न्यायालय सहित महत्वाकांक्षी सेंट्रल विस्टा परियोजना के गैर आवासीय कार्यालय भवनों के निर्माण के लिए आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय को 2600 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई थी। और आप लोग याद रखिएगा 10 दिसंबर 2022 को नए संसद भवन के निर्माण कार्य का शिलान्यास हुआ था प्रधानमंत्री मोदी साहब के द्वारा। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और अब आप देखेंगे कि हो सकता है कि आगे सीटें भी बढ़ें, उस हिसाब से भी आप देखेंगे इसे बनाया जा रहा है, उसके लिए भी बनाया जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि नए संसद भवन की बात करें अगर हम लोग, तिकोने आकार में डिजाइन किया गया है। और नए संसद भवन की लोकसभा में आप देखेंगे कितनी, देखिए इस तरह का, लोकसभा में 888 सीटें हैं और विजिटर्स गैलरी में 336 से ज़्यादा लोगों के बैठने का इंतजाम है। वहीं नई राज्यसभा में आप देखिए 384 सीटें हैं और विजिटर्स गैलरी में आप देखिए 336 से ज़्यादा लोगों के बैठने की क्षमता है यहाँ। और नए संसद भवन को बनाने में भारतीय परंपरा के साथ साथ आधुनिकता का भी ख्याल रखा गया और इसके परिसरों को विभिन्न अत्याधुनिक तकनीकों से लैस भी किया गया है। तो कभी मौका लगे तो जा सकते हैं, घूम के आ सकते हैं, देख सकते हैं। चलिए, तो इतनी जानकारी आप लोग याद रखिएगा। आपका कोई सवाल हो, सुझाव हो तो ज़रूर आप लोग बता सकते हैं।